हेई वास्ट सब गाइस वैलकम टो एव्योक्स और भाई दोस्तों आज एक ट्रिक है बहुत ही ओसम है और आप मेंसे काफ़ी लोग इस ट्रिक को जूट समझने वाले हो लेकिन ये ट्रिक सच में असली है तो गाइस में मार्केट में क्या था एक बंदे ने मुझसे सट लगा है ना आप सुच रहे होंगे कि अंदा तो यार मैं उंगली से ही तोड़ दूँगा नहीं दिर में नहीं आपको उंगली से ही तो नहीं तोड़ना है आपको अंदा इस तरीके से अंडे को खड़ा हुआ रखना है इस तरीके से और जो दूसरा हाथ है उसे भी इस तरीके से रखना है और उसके बाद अंडे को इस तरीके से तादक लगा के तोड़ना है तो गाइस देखिए मेरे हाथों में गड़े हो जाएंगे लेकिन ये अंडा नहीं तूटेगा और गाइस ये रियल है कोई भी फेक नहीं है आप भी इस चीज़ को ट्राय कर सकते हो आपसे अंडा नहीं तूटेगा आप बस अंडे को इस तरीके से आड़ा मत रखना इस तरीके से खड़ा रखना है और ये आपसे नहीं तूटेगा अब भाई मेरे दिमाग में ये आया कि ये आखिरकार कितना ब क्या पता नहीं ठूटा क्योंकि जिसे साब से मैंने तागत लगा यह उसे साब से पांच किलो का भी जेल जाएगा ऐसा भी जेल लगा तो अभी जो इस पर बजन रख रहा है इस चीज पर रख दूँगा इस तरीके से और इसके ऊपर बांट यह तो नहीं रख दूँगा इसके ऊपर टेप रख दूँगा इससे क्या होगा कि यह बांट गिरेंगी नहीं और ओ माइग गाइस आधी किलो बजन को तो यह जेल चुखा है यानि कि आधी किलो बजन से कुछ भी नहीं हुआ अभी देरे से इसे अठा तमों है और अब भरी है एक किलू पीजी और ग्याई ये रियल भारी बांट है को यह समझरा हो कि ये दिर्पों बात रोह की कि देखो गई येगा उप है कि टिरू बजन गार इस झूज यो एक किलू बजन और बहुत अंडे ने तो चलिए इसका बढ़ाते जाते हैं दीरी दीरी करके हैं अब डेड़ किलो ओमाइगाड डेड़ किलो बसन भी कुछ भी असर नहीं हुआ अभी अंडे पर तो गाइज अब बारी है टू केजी यानि की दो किलो की और गाइज मुझे लगता है दो किलो पर ये टूट जाएगा क्योंकि गाइज है तो अंडा ही यार एक अंडा कितना बसन जेल सकता है हाँ तो भाई रेड़ी वाण टू और ये दू कलो बसन ओ भाई ये देखो ओ माई गौड ओ यार मुझे अपनी आंगों पर विस्वास नहीं हो रहा इसने दो कलो वजन उठा लिया यार अब मैं इस पर आदी के लोग और बढ़ाता हूं ओ भाई ये देखो अभी जो है एक क्लो बढ़ाता हूं इस आदी के लोगे को हटा कर मुझे डल लग रहा है काफी ज़्यादा क्योंकि या अटा जरा सा भी हिल गया तो तूटने के चांसे हैं ओ भाई तीन किलो बज़र यार बहुत बड़ी बात हो गई गाइस वो भी अंडे पर अभी जो है और बढ़ाने बारा हूं यह देखो दो किलो एक किलो और आधा किलो सोचो यार यह कितना वज़र हो गया यार साड़े तीन किलो वज़न को यह जहल जबाया और अब बारी है ब्रहमास्त्र पांच किलो यानि कि फाइर केजी वज़न की और इसे वह यहां से हटा देता हूं दीरे दीरे तो गाइस सारा खेले इस अंडे के हिलने का है अगर भाई चांस भी अंडा हिल गया तो इसके तूटने के चांसे ज्यादा हो जाते हैं तो 5kg बेट रखने वाले हैं इसके उपर तो भाई तग्यार हो जाई है मुझे फूरफूरफूरण डर है कि यह इस बार फूटने वाला है क्योंकि 5kg बजन बहुत होता है यार मेरे हाथों पर भी काफ जादा बजन लगाना पड़ता है 5kg के लिए तो इसे मैं इसके उपर आराम से ओ माई गौड ओ भे यार यह तो सबसे बड़ा बांट था गाइस 5kg बजन वो भी एक अंडे पर यार सोचने वाली बात है 5kg बजन अब ही जो है मैं इसके उपर आरा के लोग फिर से बढ़ा के देखता हूं कि इससे भी उत्था सकता है या फिर नहीं और भाई यह देखो ओ भाई यानि इसकी लिमिट अब ही और जादा है तो आप खुस सब्सक्ते हों कि मैं जब इससे इस तरीके से तोड़ने की कुसिश d कर रहा था। आप खुस सब्सक्ते हों मैं कितनी ताकत लगा रहा था लेकिन फिर भी अंडा तूटने का नाम नहीं ले रहा था ओ माई गॉड यार यह साइद और बजन ले सकता है तो दो किलो रखता हूँ गाइस टेप हिला टेप हिला गाइस मैंने कहा था ना कि अगर यह बाई चांस भी हिल गया यह देखे थोड़ा सा हिल गया इसके तूटने के चांसे ज्यादा हो जाते हैं तो इसे खिलने नहीं देना है मुझे सबसे तो पहले ही यह याद रखना है ओ माई गॉड़ ओ माई गॉड़ तो गाइस इस अंडे के ऊपर हमारे पास जितने भी वाट थे हमने सारे के सारे रख दिये लेकिन यह नहीं डूटा तो आपको सुख सकते हो कि एक अंडा इस तरीके से कितना मजबूत हो सकता है और आप मैंसे काविल हो कहिने कि यह अंडा नहीं है तो भाई मैं आपको चे कराता हूं कि यह अंडा ही है यह देखो भाई यह अंडा है और इसे मैं फोर्ड हूं किस चीज में अरे भाई मैं रुको अभी मैं एक वीकर लाता हूं यह अंडा यह पर राखा हुआ है लेकिन मेरे पास यह वीकर है इसके अंदर मैं इसे फोर्ड के आपको दिखाने वाला हूं कि यह अंडा है यह देखें अरे टूट गया यह देखो यह साइड से इतना नाजुक होता है कि आप इसे बहुत ही आसानी से तोड़ सकते हो लेकिन खड़ा हुआ अंडा बहुत ज यह प्योर अंडा है बाई यह देखें और यह इतना मजबूत था कि इसने 5 केजी 2 केजी यानी 7 केजी 8 केजी साड़े 8 केजी यानी 8.5 केजी बजन को उठा लिया तो आप किसी से भी बेजज़कों कर यह सर्थ लगा सकते हो कि वो अंडे को हाथ में इस तरीके से खड़ा ह हुआ रखके सौरी आड़ा नहीं खड़ा हुआ रखके उसे तोड़ नहीं सकता है आप बेज़ज़कों के सर्थ लगा सकते हो वो अंडा नहीं तूटेगा बस एक सर्थ पर तूट सकता है अगर बाई चांस भी उसमें साइड से पोर्स लगा दिया जाए यानी कि इस साइ से आप कितनी थी ताकत लगा दे रहां अंडा नहीं तूटेगा बागी यह जो ट्रिक है आपको पसंद आई है तो यार वीडियो को लाइक मार दो और सब्सक्राइब करने के बाद उस गंडी को भी दबाले हम मिल दें आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में एक नए